हेलो प्यारे प्यारे व्यूज़ तो आज हम बनाएँगे Hare chane aur Paneer ki sabji, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया है। इसके अंदर दो चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप इसकी जगह कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। आधा चम्मच जीरा, एक मीडियम साइज़ का प्याज और मैंने हरा लहसुन लिया है। आप लहसुन की, हरे लहसुन की जगह लहसुन की कलियाँ भी ले सकते हैं। और दो से तीन ली है मैंने हरी मिर्च बारीक कट करके। तो साथ, सभी को मैंने साथ में डाल दिया है। और हल्की सी प्याज को सॉफ्ट करने तक हम पका लेते हैं। गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करेंगे, बस हल्का सा ही सॉफ्ट हो जाए तब तक ही पकाना है। और अब इसमें डाल देते हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर। मिक्स कर दीजिए। और अब इसे ना इस तरह से मिक्स करते, कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। और अब इसमें डाल देते हैं हम थोड़ा सा नमक, यानी कि स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं, करीब आधा चम्मच। और साथ में कुछ मसाले डाल देते हैं, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए, तो अब इसे ढक के करीब चार से पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं करीब मैंने दो से तीन चम्मच ही पानी डाला है, यानी कि थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि मसाले जले ना। और करीब तीन मिनट के बाद में मैं इसे एक बार चेक कर लेती हूँ। ये देखिए मसाले से ऑयल अलग होने लगा है, तो हमें इसी तरह का मसाला चाहिए था। और टमाटर भी देख सकते हैं आप अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मिक्स कर देते हैं इसे। और अब इसके अंदर डाल देते हैं Hare chane. तो ये देखिए करीब ये मैंने तीन सौ ग्राम चने के दाने लिए हैं, आप देख सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और साथ में डाल देते हैं Paneer. Paneer के मैंने इस तरह के छोटे छोटे टुकड़ों में Paneer को कट किया है और ये मैंने घर का ही बना हुआ Paneer लिया है। अगर आप बाज़ार का Paneer ले रहे हो तो आप चने के साथ में ही डाल दीजिए। मैंने चने के करीब दो मिनट बाद में Paneer को डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आपको मेरी recipe थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हो सके उतना शेयर कीजिए दोस्तों और रिश्तेदारों में, और कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव हमारे साथ शेयर ज़रूर करना। तो हम इसे ढक के करीब चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं। तो गैस का मैंने फ्लेम मीडियम रखा, आप देख सकते हैं, और ये चार मिनट के बाद में इस तरह का हो चुका है।
हाँ जी, मिक्स कर देते हैं। आप देख सकते हैं सब्ज़ी इस तरह की बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और चने को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता, क्योंकि चने हरे जो कच्चे भी खाने में यूज़ होते हैं तो इसमें पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता। और अब इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा गरम मसाला। आप इसमें चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं बारीक कट करके। तो मैंने गरम मसाला डाल दिया है। मिक्स कर देते हैं और परोस लेते हैं गर्मा गर्म। तो ये देखिए, ये बिल्कुल सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। आप इसे खाइए पूरी के साथ, पराठे के साथ, चपाती के साथ, सबके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट।